किसान भाईयों नमस्कार आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आप लोग देख रहे होंगी कि मैं केले के खेत में मौझूद हूं दोस्तों और आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारे खेत में जो केला लगा हुआ है आप लोग देख सकते हैं द तो जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे दोस्तों यह जो पत्तियां हैं यह किनारे किनारे से सूख रही हैं तो दोस्तों इसी के बारे मैं आज बताने वाला हूँ मैं देखिए कोई भी बात शुरू करने से पहले मैं बता देना चाहता हूं कि मैं जो कुछ भी बताने जा रहा हूं वो ना किसी बुक में पढ़के बताने जा रहा हूं ना कि मैं गूगल पर पढ़के बताने जा रहा हूं दोस्तों मैं जो कुछ भी बताऊंगा वो अपने पर्थनात अनुभों के बेस पर ही बताऊंगा दोस्तों तो चलते हैं वीडियो शुरू करते हैं आगे दोस्तों तो दोस्तों ये केले की पत्तियां जो हैं वो किनारे से सूखने के इसके दो कारण हो सकते हैं दोस्तों पहला कारण तो यह हो सकता है कि हमारे खेत में पोटास की कमी हो सकती है तो दोस्तों पोटास की कमी से यह होता है कि जो पत्या होती है वो किनारे से सूगने लगती हैं और सिकूरने लगती है दोस्तों पहला कांड तो हमारा यह हो गया दोस्तों लेकिन ऐसा है कि हमारे खेद में पोटास की कमी है नहीं हमने पोटास पहले से भरतपूर मात्रा में डाल रखी है इसलिए हमारे खेद में यह हो सकता है कि दूसरी कमी हो और दूसरी कमी दोस्तों यह होती है कि हमारा जो पौधा होत आपके यहां पता नहीं क्या कहते हूं, कुछ भी कहते हूं दोस्तों, वो जो कीड़ा होता है, वो केले की जो घार होती है, उस पर फूल में ही डंग मारता है या उसका रश चूसता है दोस्तों, तो उससे यह होता है कि केले की जो छीमी होती है, उस पर भी चित्ती बना देत किले काम है जो हमारी सोंकी होती है फूल होता है कुछ भी होता है उसका रस चूछता रहता दोस्तों और उसका रस चूछने से दोस्तों यह होता है कि हमारा जो केले की पत्ती होती है उसका क्लोरोफिल नस्ट हो जाता है दोस्तों और क्लोरोफिल नस्ट हो जाने की वज़े से पत्तिया जो है वो सूखने लगती है तो दोस्तों केले की पत्तिया सूखने से उसमें का जो क्लोरोफिल नस्ट हो गया दोस्तों तो वो हमारे जो है की शान चाह मोर्षक करता है। है कि यो हुद्र हने के लिए उसका के कर्णा ओपता के लिए उसमें बभुझार्ड होती है जसे हमारे वहाजन और होता तो हमारे इसका कstyle रूप से चलने के लिए उसमें में इसका रोरकी आ। नहीं करना है केवल सोकी सोकी में ही डाल देना है दोस्तों और उसके बाद दो तीन दिन बाद ही हमारी जो सोकी होगी वो अच्छे पत्ते के साथ निकलने लगी और उसमें कोई दाग धबा नहीं होगा और पत्तियां भी किनारे से नहीं सूखेंगी तो दोस्तों यही अनुभव आपको साध्या करना था मुझे इसी के लिए मैंने आप आज का वीडि हैं और अगर आपको भी कोई समस्या है या कोई सुझाओ देना है तो मुझे कमेंट में दे सकते हैं दोस्तों नमस्कार बस इसी तरीके से दोस्तों सोंकी सोंकी में केवल मार देना है दोस्तों और सोंकी सोंकी में ज्यादा नहीं बीगे में एक टंकी ही पड़ेगी दोस्त कि क्या बताएं दोस्तों कि इसमें ज्यादा खर्चा वर्चा नहीं है दोस्तों बस क्यों महिना थे दोस्तों कि